जंगल का राजा आखिर शेर ही क्यों? चलिए जानते हैं। आप लोगों में से सभी ने यह ज़रूर सुना होगा कि शेर जंगल का राजा होता है, पर आपके मन में कभी कोई सवाल तो आया ही होगा, आखिर शेर जंगल का राजा क्यों है? हाथी शेर से ज़्यादा ताकतवर है, जिराफ शेर से ज़्यादा ऊँचा है, बंदर शेर से ज़्यादा छलांग लगा सकता है, लोमड़ी जो कि शेर से ज़्यादा चालाक होती है, चील की आँखों से कोई नहीं बच सकता। शेर इन जानवरों से इन क्वालिटी में कमज़ोर होता है, लेकिन फिर भी शेर जंगल का राजा कहलाता है। इसका मतलब यह हुआ कि शासन करने के लिए इन क्वालिटी की कोई आवश्यकता नहीं होती है, बल्कि कुछ और ही कारण है जिसके कारण शेर को जंगल का राजा कहा जाता है। जंगल में बहुत से जानवर होते हैं, लेकिन शेर को ही जंगल का राजा कहते हैं। सबसे बड़ा कारण है शेर की विस्तृत मानसिकता। शेर में हाथी जैसी ताकत, जिराफ जैसी ऊंचाई और बंदर जैसी छलांग लगाने की ताकत तथा लोमड़ी जैसी चालाकी नहीं है, लेकिन फिर भी शेर जंगल का राजा है, क्योंकि शेर को पता है कि उसे कोई नहीं हरा सकता। उसे पता है कि उससे ताकतवर कोई नहीं है। जब शेर हाथी के पास जाता है तो उसे पता होता है कि हाथी उसका शिकार है और वह उसे खा जाएगा, जबकि हाथी के मन में एक ही डर लगा होता है कि शेर शिकारी है और यह मुझे खा जाएगा। विशालकाय हाथी की यह संकुचित सोच उसके विनाश का कारण बनती है। जब शेर जिराफ के पास जाता है तो उसे पता होता है कि शेर उसका शिकार करेगा और वह उसे खा जाएगा। गगनचुंबी जिराफ की यही संकुचित सोच उसके विनाश का कारण बनती है। बस यही कारण है कि शेर अपने आप को मजबूत, ताकतवर और भरोसेमंद समझता है, जबकि अन्य जानवर जो कि वास्तव में ताकतवर हैं, लेकिन वह अपने आप को ताकतवर महसूस नहीं करते हैं। दोस्तों, ज़िंदगी भी कुछ ऐसी ही है। कई लोग खूब मेहनत करते हैं पर सफलता उनके हाथ नहीं लगती है, लेकिन कुछ लोग थोड़ी ही मेहनत करके कामयाबी हासिल कर लेते हैं। इसलिए कहा जाता है कि रुचि अनुयायी वीर्य, अर्थात रुचि का अनुसरण सामर्थ्य करती है। कहने का मतलब यह है कि हमारी सोच जिस दिशा की ओर ज़्यादा बढ़ती है, हमारा सामर्थ्य भी उसी दिशा का अनुसरण करता है।
दोस्तों, ज़िंदगी भी कुछ ऐसी ही है, हम कितनी भी मेहनत क्यों ना कर लें, जब तक राजा नहीं बन सकते, जब तक हमारे अंदर यह आवाज़ नहीं आएगी कि तू कर सकता है, तुझसे बड़ा कोई नहीं है, तेरी छोटी सी सफलता तुझे सक्सेस दिला जाएगी। इसके अलावा कुदरत में बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें सिखाती हैं कि हमें जीवन में किस तरह से रहना चाहिए और क्या-क्या करना चाहिए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद। मिलेंगे जल्दी ही एक नए वीडियो के साथ।